आज दोस्तो इस वीडियो में जानेंगे राम मंदिल की उडगाटर किस तारिक को एलान किया गया है इसके बारे में पीम मोधी ने क्या कहा है और दोस्तो राम मंदिल के कई रहस आज इस वीडियो में जानेंगे तो दोस्तो वीडियो को पुड़ा जरूर देखना साथ ही हम जानेंगे क्या राम मंदिल के उडगाटन में PM मोधी आएंघे या नहीं आएंगे तो दोस्तो विडियो कर लाजच तक जरूदेखना काफ़ अन्पोर्टेंट है दोस्तो उत्तर पर्देश के आयोध्या में बन रहे भव्य राम मंदिल के उड़ाटन का समय तै हो गया है इस सुभ कार्ज के लिए 22 जनबरी 2024 की तारीक और 12 बज़ कर 20 मिनट का समय तै क्या गया है अभी जीत मुहुरत में यह कार्ज करम होगा सुत्रों से मिल रही जानकारी के नुसार इसी तारीक और सुभ मूडत में राम लला की प्रान परतिष्ठा की जाएगी आयोध्या में चल रही बैठक में यह फैसला क्या गया है कि इस कार्ज करम में देश के परधान मंतरी नरेंद्र मोधी सामिल होंगे प्रान परतिष्ठा के एक सपते पहले से पूजा पाठ का काज करम सुरू किया जाएगा दोस्तो बाश जनवरी के दिन भगमार राम अपने इस भव्य मंदिल में बिराजमान हो जाएंगे देश और विडेश में रहने बाला हर राम भगत इस तारिक का बेस्तबडी से इंतजार कर रहा है आयोध्या के अन्मठो और मंदिरों के साध्यों का कहना है कि भगमार राम लला की प्रान पर्चिस्था के दिन आने बाले साध्यों और राम भगतों के राहने और खाने के लिए अपने मंदिल में पूरी तरह विवस्था करेंगे सभी के लिए रहने खाने का इंतिजाम किया जाएगा तरस्ट आयोध्या में राम जन्म भुमी के अभी सेख समारोह के लिए आने बाले भगतों को लगबग एक महिने तक मुप्त भोजन उपलब्द कराने की योजना बना रहा है राय में बताया गया है कि जन्वरी में गर्व गिरी में राम लला की प्रान परतिष्ठान के अवसर पर ट्रस्ट की ओर से एक महिने तक रोजाना 75,000 से एक लाख भगतों को भोजन कराया जाएगा आयोध्या राम मंदिल को लेकर हो रही तैयारियों की सीयम योगी और पिया मोधी की 5 सितंबर को डिल्ली में बैठा खोचकी है तो दोस्तों उमीद करते हैं या वीडियो आपको अच्छा लगा होगा हमेशा रहस भरी जनकारी के लिए आप मेरे चनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा